सादर प्रणाम। SARTHAK SAMVAD में आपका एक बार फिर स्वागत है। SARTHAK SAMVAD की हमारी यह श्रृंखला लगातार जारी है। इस श्रृंखला के अंतर्गत हम उन तमाम महत्वपूर्ण किरदारों से आपको परिचय करा रहे हैं, उनके विचारों से अवगत करा रहे हैं, जिन्हें आप जानना भी चाहते हैं, सुनना भी चाहते हैं, समझना भी चाहते हैं। उन किरदारों से जो इस विधानसभा चुनाव में महती भूमिका में है, या तो वो चुनाव लड़ रहे हैं या चुनाव लड़ा रहे हैं। पर आज हम एक ऐसी शख्सियत से आपको रूबरू कराने जा रहे हैं जो इन दोनों भूमिकाओं में नहीं है, फिर भी बहुत बड़ी भूमिका में है। साढ़े पाँच साल तक एक राष्ट्रीय राजनीतिक दल के प्रदेश अध्यक्ष का दायित्व वह निभा रहे थे, पर इस दौरान वह उसी दल के खिलाफ मैदान में हैं, अपनी जुबान से भी हैं, अपनी सक्रियता से भी है, अपने विचार से भी हैं, और उसे लेकर उन्हें कोई मलाल भी नहीं है। आप समझ ही गए, हम बात कर रहे हैं प्रदेश CONGRESS के पूर्व अध्यक्ष ASHOK TANWAR की, जो हरियाणा की राजनीति में एक बड़ा नाम है। लेकिन इन दिनों वो काफ़ी गुस्से में है। गुस्से के उनके पास अपने कारण हैं। उनसे हम विस्तार से बात करेंगे कि क्या कुछ ऐसा घटित हुआ है कि जिस पार्टी को एक बार फिर सत्ता में लाने के लिए वो साढ़े पाँच साल से संघर्ष कर रहे थे, आज उस पार्टी के खिलाफ वह मैदान में खड़े दिखाई दे रहे हैं। उनसे जानने की कोशिश ये भी करेंगे कि आखिर उनके पास भविष्य की राजनीति के लिए क्या दशा और दिशा है। ये सारी बातचीत का सिलसिला हम शुरू करें उससे पहले एक नज़र ASHOK TANWAR के अब तक के राजनीतिक सफ़र पर।
ASHOK TANWAR हरियाणा की राजनीति से जुड़ा वो चेहरा जिनकी गिनती CONGRESS के सबसे कर्मठ नेताओं में होती है। सक्रिय राजनीति में दशकों का अनुभव होते हुए भी ASHOK TANWAR ने अपनी कड़ी मेहनत के बूते पार्टी में अपनी एक खास जगह बनाई है। इन बीते कुछ सालों में उन्होंने खूब सुर्खियां भी बटोरी हैं। ASHOK TANWAR का राजनीतिक प्रोफाइल अभी हाल ही में बदल गया है। वो अब तक हरियाणा में CONGRESS के प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर जाने जाते थे, लेकिन चुनाव से ऐन पहले हुए पार्टी में फेरबदल के बाद उन्हें प्रदेश अध्यक्ष के पदभार से मुक्त कर दिया गया है। इन दिनों चर्चा खूब है कि पार्टी आला कमान के आदेश पर वो बैकफुट पर रहते हुए ही पार्टी को मजबूत बनाने में जुटे हुए हैं। हालांकि चर्चा इस बात की भी जोरदार है कि वो पार्टी के फेरबदल वाले फैसले से काफी नाखुश हैं। खैर, जो भी हो, तंवर ने इन बीते सालों में अपने प्रदेश अध्यक्ष रहते हुए खूब पसीना बहाया। हालांकि अब उस पॉलिटिकल प्रोफाइल से वो मुक्त हो चुके हैं। ASHOK TANWAR साल 2003 में एनएसयूआई के अध्यक्ष बने। इसके बाद वो लगातार पार्टी संगठन को मजबूत बनाने के लिए काम करते रहे। इनके राजनीतिक सफर को तब एक बड़ी उछाल मिली जब उन्होंने साल 2009 के लोकसभा चुनाव में सिरसा सीट से जीत दर्ज की। उस दौरान इनेलो के गढ़ में तंवर की इस जीत ने उन्हें आलाकमान की नजरों में चढ़ा दिया, जिससे पार्टी में उनका रुतबा भी बढ़ा।
साल 2013 में हरियाणा CONGRESS का प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया, लेकिन इस पद पर वो बने नहीं रह सके और हरियाणा में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले उन्हें प्रदेश अध्यक्ष के पद से मुक्त कर दिया गया। ASHOK TANWAR की गिनती राहुल गांधी के करीबी नेताओं में होती रही है, जो पार्टी के लिए कठोर परिश्रम के लिए जाने जाते हैं। ASHOK TANWAR उस दौरान भी चर्चा में आए थे जब कुमारी सैलजा अपना पदभार ग्रहण कर रही थीं और उस दौरान ASHOK TANWAR वहां से नदारत रहे थे। उस दौरान ये कयास भी खूब लगाए जा रहे थे कि वो पार्टी के फैसले से नाखुश हैं। इनकी इस कथित नाराजगी का सबब ये भी माना जा रहा है कि वो इन बीते सालों में पार्टी को लगातार मजबूत बनाने के जद्दोजहद में लगे रहे। हालांकि इस दौरान पार्टी के भीतर जारी गुटबाजी तो खत्म नहीं हो सकी, लेकिन उसकी परिणति कुछ ऐसी रही कि उन्हें चुनाव से ठीक पहले प्रदेश अध्यक्ष के पदभार से मुक्त कर दिया गया।
तो अशोक जी, बहुत बहुत स्वागत हमारे इस खास कार्यक्रम SARTHAK SAMVAD।
धन्यवाद। SARTHAK SAMVAD के पीछे जो आपकी मंशा है वो भी सार्थक हो।
जी,
और आपने कहा कि गुस्सा बहुत है, तो गुस्सा मेरा नहीं है, गुस्सा ये हमारे हज़ारों साथियों का है जो हरियाणा में है, लाखों देश के अंदर हैं, और ये व्यवस्था के ख़िलाफ़ गुस्सा है। ये किसी ना व्यक्ति के ख़िलाफ़ है, ना मैं समझता हूँ कि इसको उस नज़रिए से देखना चाहिए। हम तो प्यार बांटने वाले हैं और प्यार के साथ, अहिंसा के साथ आगे बढ़ने वालों में से।
आपके चेहरे पे मुस्कुराहट है, पर इस मुस्कुराहट के पीछे जो दर्द है वो भी साफ-साफ दिखाई दे रहा है, लोग देख भी रहे हैं, समझ भी रहे हैं। क्या कुछ ऐसा हो गया जो ASHOK TANWAR को इतना गुस्सा आ गया?
नहीं, मैंने बताया कि गुस्सा मेरा नहीं है, ये गुस्सा उन साथियों का है जो
तो साथियों में गुस्सा क्यों है?
गुस्सा साथियों में इसलिए है कि लोग मेहनत करते हैं, पंद्रह साल, बीस साल, तीस साल, चालीस साल, पचास साल उनकी उम्र बीत जाती है। बच्चे कहते रहते हैं कि ये क्या करते हो, लेकिन उनकी सुनवाई नहीं होती सिस्टम में। तो हमारी ये कोशिश रही कि लगातार जब से, क्योंकि मैं गैर राजनीतिक पारिवारिक पृष्ठभूमि से हूँ, साधारण परिवार से हूँ, और साधारण परिवार के लोग वो किसी भी प्रोफेशन में हों, वो जब आते हैं तो बहुत सपने लेकर के आते हैं। उनकी उम्मीद होती है कि हम कुछ नया करें, व्यवस्था ठीक हो देश की, समाज की, हमारे प्रदेश की। और उन्हीं सपनों के साथ जब मैं समझता हूँ कि छल कपट और उनके साथ छलावा होना शुरू हो, तब वो लोगों का गुस्सा निकल के आता है। मैं तो बल्कि रिलीव्ड हूँ, मैं तो खुश हूँ कि
जी।
जो साथियों के साथ जो हुआ वो हुआ गलत, लेकिन उससे हमने हज़ारों लाखों लोगों की जो है आवाज़ को बुलंद किया। और ये केवल ये CONGRESS पार्टी का नहीं है सवाल, ये अक्रॉस पार्टी लाइन कुछ सवाल हैं, बुनियादी सवाल, जिसका जवाब मांगने की हमने कोशिश करी है। और मैं समझता हूँ कि आने वाले समय में अगर उनके जवाब मिलेंगे तो देश की राजनीति एक सकारात्मक दिशा में आगे बढ़ेगी, उसमें बड़ा परिवर्तन देखने को मिलेगा और हम अच्छे लोगों को आगे ला पाएंगे। और अगर वो इसी तरीके से जैसे मुद्दे इग्नोर हो जाते हैं उसी तरीके से ये इग्नोर हुआ तो देश में समझता हूँ कि देश भी, HARYANA भी ये एक उल्टी दिशा में जाएगा, जो भावी पीढ़ियों के लिए, हमारे भविष्य के लिए वो ठीक नहीं होगा।
ये आप बात कर रहे हैं, ये साथियों का गुस्सा है, पर समझ आपका गुस्सा आता है। ASHOK TANWAR जो साढ़े पाँच साल से प्रदेश अध्यक्ष थे, एक अध्यक्ष पद से क्या हटाए, पूरी पार्टी के खिलाफ हो गए।
देखिए, मैंने तो पहले ही पाँच साल में कई बार ये कहा कि मुझे रिलीव करके किसी और को दे दीजिए। तीन चार बार मैंने खुद अपना रेजिग्नेशन लीडरशिप के सामने वो किया। ये मेरा फैसला नहीं था कि मैं अध्यक्ष बनूं या कौन अध्यक्ष बने, ये फैसला नेतृत्व का था। और अध्यक्ष हटने के एक महीने के बाद ये घटना जो घटी है, ये एक महीने के बाद घटी है। मैं तो उसके बाद सोनिया जी से मिला, हमने और जो लीडरशिप थी उनका धन्यवाद भी किया, व्यक्तिगत तौर पे जा कर के किया कि आपने वो किया। लेकिन जिन लोगों ने लड़ाई लड़ी है ज़मीनी स्तर पर, खून पसीना एक किया है, घर बार छोड़ा है, अपने बच्चों का पेट काट करके पार्टी को विषम परिस्थितियों में जब सबसे कठिन दौर से CONGRESS गुजर रही थी, एक ऐसे स्थान पर ला करके खड़ा किया। लोग ये कहने लगे थे कि HARYANA के अंदर हम दस की दस लोकसभा सीटें जीतेंगे। आज से एक साल पहले यही स्थिति थी, चाहे वो मुख्यमंत्री हों चाहे दूसरे मंत्री हों, वो हारने की स्थिति में थे। भाजपा के जो आज सांसद दोबारा जीते हैं, बहुत से CONGRESS में आना चाहते थे। ये ये किसी से छुपी हुई बातें नहीं है। लेकिन हमारे कुछ लोगों ने व्यक्तिगत कारणों से उनके व्यक्तिगत हित हित जो है वो सिद्ध करने के लिए पार्टी के ऊपर प्रहार करना शुरू किया, पार्टी को कमज़ोर किया। और जो मैं स्टैंड लेता था लोगों के हित में, प्रदेश के हित में, हमेशा उसके खिलाफ। अगर मैंने विधानसभा भी घेरी तो दो दिन पहले चला दिया गया कि ASHOK TANWAR हटने वाला है। अगर मैं कोई बड़ी रैली कर रहा हूँ पोल खोल, तो बोले ASHOK TANWAR हटने वाला। तीन सौ बार पिछले पाँच साल में मुझे हटाया। मुझे नहीं लगता कि पूरे देश के अंदर कोई ऐसा व्यक्ति होगा जिसको इतनी बार हटाने की साजिशें रची होंगी। भैया इतना मैं क्या बड़ा बना दिया कि आप BJP को कुछ नहीं कह रहे, आप INLD को कुछ नहीं कह रहे, आप JJP को नहीं कह रहे और दूसरे दलों को नहीं कह रहे, लेकिन आपके रडार पे एक ही व्यक्ति है जिसका नाम है ASHOK TANWAR.
तो ये इन बातों को लेकर के हमने सवाल खड़े किए और जब वेट किया हमने, वेट इस बात का किया कि जिन लोगों ने पाँच साल अभी मेरे साथ संघर्ष किया, पिछले दस बीस तीस साल पहले पार्टी के लिए संघर्ष किया, उन लोगों की कहीं ना कहीं सिस्टम में सुनवाई हो। जब हमें लगा कि सिस्टम में सुनवाई नहीं है, सिस्टम में तथाकथित जो बड़े नेता हैं, जो कहीं ना कहीं मैं समझता हूँ कि प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष तौर पर CONGRESS को कमज़ोर करना चाहते हैं, उन्हीं का बोलबाला है। तो फिर आ, हम तो छात्र जीवन से युवा राजनीति से आए हैं, तो फिर विद्रोह और बागी होना स्वाभाविक था। और अपने लिए नहीं, मेरे को तो पार्टी ने कहा था कि आपको हम ऊपर एडजस्ट करेंगे, सारी चीज़ें देखेंगे, लेकिन उसके बावजूद भी मैंने तो उनकी लड़ाई लड़ी है।
आप बागी होने की बात कर रहे हैं, लड़ने की बात कर रहे हैं और अभी भी डर रहे हैं, नाम ले नहीं पाते हैं और बात लड़ने की करते हैं। क्या भय है ASHOK TANWAR को ऐसा? इतना डरते क्यों हैं ASHOK TANWAR?
देखिए, मैंने तो कई बार बोला है कि मैं तो किसी डैश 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 किसी से नहीं डरता, ठीक है ना।
जी।
और सब जानते हैं उनके लिए ASHOK TANWAR बहुत महत्वपूर्ण हो सकता है, मेरे लिए ये व्यक्ति महत्वपूर्ण नहीं है।
जी। जी।
मेरे लिए तो हमारी पार्टी, विचारधारा, सिद्धांत, देश, समाज, ये महत्वपूर्ण है और इनको देखते हुए हम राजनीति में आए थे।
जी।
तो इसलिए आ, हमने तो पूरी मजबूती के साथ, मैं तो फौजी का बेटा हूँ, किसान मजदूर बैकग्राउंड से हूँ, तो हम तो पूरी मजबूती से लड़ते हैं, कोई किसी से भय का तो कोई सवाल ही नहीं होता। और यही मैं समझता हूँ कि हमने परिवार से भी सीखा और यही लोगों से भी सीखा और HARYANA के ये खून और संस्कारों में भी यही।
यही तो मेरा सवाल है कि आप मजबूती से लड़ते हैं, दम से लड़ते हैं, हक की लड़ाई लड़ते हैं और जिनके खिलाफ लड़ते हैं उनका नाम तक ले नहीं पाते, ये कौन सी दमदारी होती है?
देखिए, ये ज़रूरत ही नहीं है, पूरा HARYANA जानता है, पूरा HARYANA जानता है कि वो कौन लोग हैं।
जी।
आप उठा करके सारे गूगल बाबा से पूछो कि पाँच साल किसने मेरे खिलाफ मोर्चा खोला, तो आपको पता चल जाएगा उनके नाम।
जी। सामने मेरे ASHOK TANWAR बैठे हैं, खोजूं मैं गूगल को।
नहीं नहीं, देखिए, मुझे मैं व्यक्ति को बड़ा मानता ही नहीं, और ना मैं उस व्यक्ति को जिसका कोई मामला ही नहीं बचा है उसको मैं इतना बड़ा क्यों बनाऊं?
जी। जी।
उन्होंने मुझे बड़ा बना तो दिया, मुझे बड़ा बना दिया तो मैं तो उनका सबका धन्यवाद करता हूँ।
जी।
मेरे को कई लोग कहते हैं भाई तंवर साहब बुके दे के आना, मैंने कहा मैं उस दिशा में मुड़ता नहीं, लेकिन मैं सार्वजनिक तौर पर तो धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने जो है पार्टी को तो ख़त्म कर दिया, लेकिन ASHOK TANWAR को पूरे देश में ये बता दिया कि ASHOK TANWAR है कौन।
तंवर साहब एक बात बताइए, साढ़े पाँच साल से प्रदेश अध्यक्ष आप थे, साढ़े पाँच साल पार्टी का प्रदेश में संचालन का दायित्व आपके पास था और पार्टी को ख़त्म उन्होंने कर दिया। वो पार्टी को ख़त्म करते रहे तो ASHOK TANWAR क्या करते रहे?
ASHOK TANWAR पूरी मजबूती से उनको फेस करता रहा, जंग लड़ता रहा, वो व्यवधान पहुंचाते रहे, हम अपना पैरेलल लाइन खींचते रहे। कहते हैं ना, एक छोटी लकीर है तो उससे बड़ी लकीर खींचने की कोशिश करो। हमने बड़ी लकीर खींचने की कोशिश करी। लोगों को, जो लोग नए लोग थे या जो हाशिए पे थे उनको मुख्य धारा में लेकर के आए। उन्होंने जब भी संगठन बनाने की बात होती थी, संगठन को कमज़ोर करने की कोशिश करी, वो बनने नहीं दिया। और मैं समझता हूँ कि उसका खामियाजा आज उनको ये याद आ रही है, जब वो लोकसभा खुद हार गए, धक्के से टिकट मांग ली और फिर ये बोले कि जी संगठन नहीं था इसलिए हम हार गए। भाई तुम्हें पहले नहीं पता था कि संगठन को काम करना पड़ता है, ज़रूरत होती है, संघर्ष करना पड़ता है। हरियाणा की सड़कों के ऊपर बताइए, पाँच साल कहीं आप पद यात्रा आपने करी हो, कहीं साइकिल यात्रा करी हो, कहीं किसी मुद्दे को लेकर के संघर्ष किया हो, विधानसभा घेराव किया हो, कभी कोई मतलब नहीं। तो आज मैं समझता हूँ कि उन लोगों को भी ये एहसास हो रहा होगा कि औरों को दूसरों को छोटे करते करते वो खुद छोटे हो गए हैं। और यही मैं समझता हूँ कि आज उसी की वजह से पार्टी को इतना नुकसान हुआ है। मैंने आज बोला भी, सुबह भी बोला इस बात को कि पहले मैं समझ नहीं पाता था, कुछ बड़े जो सीनियर लीडर होते थे वो कुछ बातें कहते हैं, जैसे हमारे बड़े बुज़ुर्ग कहते हैं, वैसे ही बहुत सी बातों का मतलब आपको जीवन में जब समय बीतता है तब समझ में आता है कि ये कितनी गहरी बात थी। तो कुछ लोग कहते थे कि ये जो है CONGRESS बच्चा खानी पार्टी है। तो मैं कहता था ये क्या बात हुई भाई, बच्चा खानी पार्टी का मतलब क्या हुआ, समझ में नहीं आता था। लेकिन अब समझ में आया कि ये भ्रूण हत्या जो राजनीति में हो जाती है, इनिशियल स्टेज पे ही लोगों को मारने की होती है, या बच्चा जब तैयार हो जाता है, थोड़ा बड़ा होता है, फिर उसके साथ किस तरीके से साजिश होती है। तो यही यही काम इन लोगों ने करने की कोशिश करी और वो हरियाणा के अंदर भी करी, वो देश के अलग अलग हिस्सों में करी। मैं तो खूब जानता हूँ ऐसे हज़ारों साथी हैं जो सिस्टम की भेंट चढ़ गए हैं और उसी सिस्टम के लोगों ने आज राहुल जी को भी मैं समझता हूँ कि वो ठीक है, हमारे नेता हैं, लेकिन ऐसे ही मगरमच्छों ने उनको भी शिकार बनाया। तो ये ये लड़ाई तो हम लोगों को मिलकर के लड़नी पड़ेगी। और मैं समझता हूँ कि अलग अलग पार्टियों में जो भी और लोग हैं जिनको लगता है कि इस तरीके से गलत होता है, उनके अधिकार छीने जाते हैं, तो ये उनकी उसमें चाहे महिलाएं हों, पुरुष हों, नौजवान हों, हमें तो सब लोगों को मिलकर के, अब टिकट डिस्ट्रीब्यूशन है कहीं, उसका पारदर्शिता किस सिस्टम से टिकट बांटी, क्या उसमें फेयरनेस हुई नहीं हुई, क्या क्राइटेरिया फॉलो हुआ, किसी को कुछ पता ही नहीं है। बहुत तरह के आरोप लगाए उसमें।
पर सवाल ये तंवर साहब, आप तो उस चुनाव समिति के मेंबर थे, आप उसमें शामिल तक नहीं हुए। नया अध्यक्ष कार्यभार ग्रहण कर रहा था, आप उसमें भी शामिल नहीं हुए। आप बैठकों से दूरी रखते रहे और आरोप आपके इतने मुखर हैं, दोनों चीज़ें कैसे मानी जा सकती?
देखिए, वो जो कमेटी, जिस कमेटी की आप बात कर रहे हैं जिसमें हम थे, उस कमेटी में तो कुछ हुआ ही नहीं। उस कमेटी में जो थे उनसे पूछ लो कि उस कमेटी में किया क्या था आपने, कोई क्राइटेरिया बनाए तो फॉलो हुए, कोई नाम पे चर्चा हुई। ये सिर्फ आई वॉश था। जो स्क्रीनिंग कमेटी है या सीईसी है, मेन वहाँ पर फैसले होते हैं, वहाँ तो हमें ना तो किसी ने बुलाया। स्क्रीनिंग कमेटी के मेंबर्स ने अलग से बुलाया, उनको हमने सत्तर अस्सी पिचहत्तर जो भी जितने भी नाम थे अलग अलग विधानसभाओं के, वो हमने उनको उठा करके दे दिए। उसके बाद कोई चर्चा नहीं हुई और इसीलिए हमें मजबूरन जाना पड़ा, सोनिया जी के दरवाजे पर जाना पड़ा कि ये सारे लोग आए हुए हैं, इनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही है, इनकी सुनी जाए। लेकिन मैं समझता हूँ कि कुछ ताकतें हावी थी पार्टी के अंदर और उन ताकतों ने आखिर में जो टिकटें बांटी वो ऐसी बांटी कि पार्टी का सत्यानाश कर दिया।
आप तो राहुल गांधी के बड़े नज़दीकी व्यक्ति रहे हैं, बड़े विश्वस्त सिपाही रहे हैं, उनके साथी रहे हैं। राहुल गांधी ने जब ये कहा कि केवल मैंने ही जिम्मेदारी ली हार की और किसी ने नहीं ली, तमाम प्रदेश अध्यक्षों ने अपनी तरफ से इस्तीफा प्रस्तावित किया, पर ASHOK TANWAR का नाम उसमें नहीं था। क्या कारण था कि ASHOK TANWAR को लगा कि मुझे इस्तीफा नहीं देना चाहिए?
नहीं, मैंने तो इस्तीफ़ा दिया, मैंने इस्तीफ़ा दिया क्योंकि हमारे यहाँ विधानसभा के चुनाव एक डेढ़ महीने बाद थे।
जी।
मैंने पहले भी दिया, पहले भी बात कही कि इनको ये भूखे लोग हैं जो राजनीति के, इनके अंदर बहुत ज़्यादा भूख है, इनकी भूख संतुष्ट कर दो, दे दो जो इनको देना है। उस समय ये तीन साल पुरानी बात है जब मेरे और मेरे साथियों के ऊपर अटैक हुआ। अभी राहुल जी का जब इस्तीफ़ा हुआ, मैंने उसी दिन हमने भी उनको भेजा, उन्होंने कहा नहीं अभी नहीं करना है इसको, नए अध्यक्ष तक वेट करिए। नए अध्यक्ष बने, फिर हमने उनको पेशकश करी, फिर दो दो तीन तीन बार पेशकश करी। तो ये नेतृत्व का वो है। मैं अब क्योंकि ये चीज़ें इतनी आगे बढ़ गई कि इसलिए मैं सार्वजनिक ये बातें कर रहा हूँ, अदरवाइज़ मुझे सार्वजनिक मैं पब्लिक फोरम पे, पब्लिक प्लेटफॉर्म पे मैं ये बातें करने का आदी नहीं हूँ। आपने सवाल इस तरह का किया कि पूरा देश और लोगों ने किया, तो हमने तो सबसे पहले किया था। लेकिन अगर लीडर ये कहता है जिसने आपको बनाया है कि नहीं ये उपयुक्त समय नहीं है, तो ये मैं उसके लिए बाध्य हूँ कि पार्टी जो एक डेढ़ महीने बाद चुनाव में जा रही है, हमें तो वो भी तैयारी देखनी थी, क्योंकि दूसरे लोगों ने तो तैयारी करनी नहीं थी, दूसरे लोग तो कमज़ोर करने में लगे हुए थे, वो तो कहीं सड़कों पे दिखाई नहीं दिए, ना पाँच साल दिखे ना चुनाव के बाद दिखे। उनको यही था कि हमें बना दो।
मैं उस पर भी आता हूँ, लेकिन मैं अभी थोड़ा राहुल गांधी के संदर्भ में थोड़ा और जानना चाहूँगा। आप राहुल गांधी के इतने विश्वस्त साथी रहे हैं, इतने विश्वस्त साथी हैं कि आज भी आप उन्हें अपना नेता बता रहे हैं, जबकि CONGRESS आप छोड़ चुके हैं। तो जानने का सवाल है कि ASHOK TANWAR के साथ इतनी ज्यादती होती जा रही थी, साजिशें हो रही थी, राहुल गांधी कर क्या रहे थे?
नहीं देखिए, राहुल जी ने तो पहले ही जब ये छोड़ दिया मामला, हमने उन तक जो बातें थी हम पहुंचाते रहे, लेकिन अब वो उस ना तो कमेटी में बैठे ना वो उस रोल में है कि जहाँ वो उन चीज़ों को वो कर सकते थे। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि हालात इस तरीके के बनते रहे कि कत्ल होता रहा और जो है हमें जहाँ उम्मीद थी वहाँ थोड़ा सा मुश्किल रहा। अब परिस्थिति तो उनकी क्यों रही है वो वही जानते हैं, वही बता सकते हैं।
आप कितना सहमत है राहुल गांधी के इस्तीफे से? आपको नहीं लगता कि राहुल गांधी ने एक गलत फैसला लिया?
देखिए, उसके ऊपर सबने, पूरे देश ने उनसे रिक्वेस्ट भी करी, लेकिन उनका अपना मानना था, कुछ कारण थे जो कारण बहुत से हमें भी पता है, लेकिन वो यहाँ हम चर्चा उसकी नहीं कर सकते। और बहुत से ऐसे कारण हैं जो हमारे भी संज्ञान में नहीं होंगे, जो जिन मुद्दों को लेकर के आज अगर मेरे को ये कदम उठाना पड़ा तो मैं समझता हूँ कि बहुत आदमी सोच समझ करके, ये एक दिन का मामला नहीं होता है, ये पूरी उसके पीछे एक ट्रेल होती है। हमने पाँच साल बहुत प्रताड़ित हुए, हमें फिज़िकली, मेंटली हर तरीके से हरास किया गया, लेकिन जब आत्मसम्मान और स्वाभिमान की कहीं ना कहीं एक ट्रिगर होता है, जब वो दबता है तो फिर मैं समझता हूँ कि उसके परिणाम जो है उसके लिए आदमी फिर हर कुर्बानी के लिए तैयार होता है। वो फिर हमने,
आपकी बात को समझना थोड़ा सा मुश्किल है। मुश्किल इसलिए है कि पद आपके पास था, सामने वाले के पास तो कुछ था नहीं। नेता प्रतिपक्ष भी आपके साथ ही थी किरण चौधरी जी, प्रदेश अध्यक्ष आप ही थे, जो राष्ट्रीय अध्यक्ष पिछले पाँच साल थे उनका पूरा समर्थन आपको हासिल था, फिर भी आप कह रहे हैं कि मुझे बड़ा प्रताड़ित किया गया, परेशान किया गया। तो सामने वाले के पास क्या इतनी हैसियत है कि वो ASHOK TANWAR को परेशान कर पाए?
दस साल मेरे को मुख्यमंत्री बना दो, मेरी हैसियत उनसे बड़ी होगी, आसपास भी नहीं फटकने दूंगा किसी को, मैं तो बहुत कुछ कर गया।
जी। जी।
तो इसलिए
अभी चुनाव आया, आप तो स्वयं बाहर निकल गए, नहीं तो मौका लग सकता था।
नहीं, अभी तो हालात वो तो लोकसभा में ही ख़त्म कर दिया मामला, बना दिए लोगों ने, जैसी रही भावना जैसी वैसा ही लोगों ने कर दिया, क्योंकि यहाँ तो बिना कुछ हुए ही मेहनत करनी नहीं है, मुख्यमंत्री सबको बनना था।
जी।
और आपने कहा कि फलाने ने साथ दिया, ये हुआ, जिस तरीके से साथ सबको देना चाहिए था वो साथ सहयोग नहीं मिला। ये ये सब अपनी अपनी राजनीति करते रहे और उसमें मैं समझता हूँ कि संगठन पिसता रहा। और आपने कहा कि राहुल जी, राहुल जी ने तो कोशिश करी, लेकिन बीच के और भी लोग हैं ना जो दोस्ती निभाते हैं। CONGRESS में दोस्ती निभाने की भी बड़ी कल्चर है। जो जनरल सेक्रेटरीज आए वो अपनी दोस्ती निभा रहे थे, उनको इसी में था, एक महीना ठीक रहते थे, एक महीने के बाद उनका एक ही एजेंडा होता था कि ये जो बच्चा तैयार हुआ है इसको हलाल करने की, उठा करके औजार आ जाते थे। फिर मैं बचा तो ये मेरी कलाकारी थी, उन्होंने तो बहुत पहले कत्ल कर दिया होता।
तंवर जी का संयम ऐसा क्यों जवाब दे दिया गया कि उन्हें दस जनपद के बाहर प्रदर्शन करने तक की नौबत आ गई? क्या दस जनपद के दरवाजे अंदर आपके लिए खुल नहीं रहे थे?
देखिए, जब लोगों के इकट्ठे हो जाएं उनको पैसिफाई कौन करेगा? या तो कोई अंदर से आएगा या वो जिनके साथ उन्होंने काम किया। जब मुझे लगा कि इनकी सुनवाई नहीं हो रही है, हमने लिस्ट भेज दी, अंदर से खबर आती थी कि फलाने की भी काट दी। कुछ लोग बोले कि हम ASHOK TANWAR का इतिहास बना देंगे। मैंने कहा मेरा इतिहास बना दोगे तो मैं तुम्हारा इतिहास मिटा दूंगा। तो लास्ट में फिर मामला उसी तरीके का हुआ।
जी।
तो जब वहाँ पर सब पहुँचना शुरू हुए थे तो मैं समझता हूँ कि अंदर से जो जनरल सेक्रेटरीज़ का रोल क्या है, जनरल सेक्रेटरी हैं CONGRESS में और पदाधिकारी, उनका रोल यही है कि वो समन्वय स्थापित करें, तालमेल बिठाएं।
जी।
और इसी से आपने याद आया, आपने कहा कि जिम्मेदारी मेरी थी, मेरे लोकसभा से पहले तो जिम्मेदारी बदल दी गई थी। एक व्यक्ति को ये कह दिया था ये कोऑर्डिनेट समन्वय बिठाएंगे सबका, एक सोलह मेंबर की कमेटी बनाई, उसका चेयरमैन बनाया, लेकिन वो तो कुछ कर ही नहीं पाए, अपनी सीट ही नहीं बचा पाए वो। मैं तो उस सोलह में एक मेंबर था। तो इसलिए अगर आप दोषी या कोई भी दोषी ठहराना चाहता तो वो अपनी तरफ भी देखे एक बार कि उनका क्या रोल रहा। ये HARYANA बावजूद इसके कि हमारे डिस्ट्रिक्ट नहीं, ब्लॉक नहीं, हमारे पीसीसी मेंबर, एआईसीसी मेंबर नहीं, लेकिन फिर भी हमने पिछले विधानसभा के चुनाव के मुकाबले आठ दशमलव पाँच प्रतिशत वोट शेयर इंक्रीज़ किया, पिछले लोकसभा के मुकाबले छः प्रतिशत वोट शेयर इंक्रीज़ किया, और बिना किसी के सहयोग के। और इसीलिए मैंने तो सार्वजनिक तौर पे कहा कि अकेले सिंगल हैंडेडली अपने साथियों के सहयोग से हमने ये किया। तो अब बारी जो अपने आप को कहते हैं कि हम तुर्रम खां, तो तुर्रम खां आए ना मैदान में और बढ़ा करके वोट शेयर दिखाएं।
ASHOK TANWAR एक महत्वपूर्ण बात कह रहे हैं। ASHOK TANWAR का यह मानना है कि भले ही सीटों की शक्ल में भले ही इजाफा नहीं हुआ या सीटें नहीं आई, पर वोट परसेंटेज, वोट शेयर जो है वो CONGRESS का जिस अनुसार बढ़ा है उस उपलब्धि को नकारा नहीं जा सकता। अशोक जी, सवाल इस बात का है कि दस जनपद तक आपने अपनी आवाज़ पहुंचाने की कोशिश की, दीवारें ज़्यादा ऊंची हो गई थी या कान ही बहरे हो रखे हैं?
देखिए, आवाज़ भी जाती है, दीवारें भी उतनी ऊंची नहीं है, लेकिन जब मैंने कहा कि जो वेस्टेड इंटरेस्ट आ जाते हैं ना लोगों के, और जिनको जिम्मेदारी दी है कि वो संतुलन बनाए संगठन के अंदर, सबकी सुनवाई करें, उसमें कास्ट समीकरण भी बिठाएं, उसमें जो प्रदेश के, और अब पाँच साल वाले आपको नहीं दिख रहे हैं, जो पाँच साल जिन्होंने काम किया, पंद्रह दिन, ये भी सिस्टम, ये भी बड़ा अजीब सिस्टम है कि आप पंद्रह दिन वाले को महत्व दे रहे हैं और पाँच साल वाले को जो है मक्खी की तरह निकाल करके। और ये एक स्टेट का मामला नहीं है, ये अलग-अलग स्टेटों में भी बात आई है।
जी।
तो कुछ ना कुछ हमें ड्रास्टिक सोचना पड़ेगा, अन्यथा मैं समझता हूँ कि बहुत देर हो जाएगी और इसके दुष्परिणाम जो है वो बहुत गहरे होंगे, और वो ना ये देश बर्दाश्त कर पाएगा ना CONGRESS बर्दाश्त कर पाएगी।
अब अभी भी CONGRESS की बेहतरी की कामना कर रहे हैं या CONGRESS को समाप्त करने के लिए लगे?
हमारा जो स्टैंड है ये तो बेहतरी के लिए ही हमने उठाया ना कि, कि कोई नहीं, उसमें कोई वो, अब छब्बीस साल आपने, आप किसी घर में रहे हैं, आपके माँ बाप से अगर आपने की लड़ाई होगी तो आप क्या कहोगे कि मेरे माँ बाप को ब्लास्ट कर दो, इनको उड़ा दो?
पार्टी तो आप छोड़ दी, अब भी बेहतरी चाह रहे हैं।
तो ये नहीं होता। जिन कारणों से हमने छोड़ी है, आगे उन कारणों की वजह से और लोग ना छोड़ें, और पार्टी उसकी वजह से सफ़र ना करे।
जी।
तो ये मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही दुखद वो था। और मैंने मैंने उसको कंट्रोल करने की भी कोशिश करी, एक दिन कंट्रोल किया, मैंने पदों से इस्तीफ़ा दिया।
आप बड़ी अजीब
फिर उसके बाद मुझे लगा कि नहीं, अब दम घुटना शुरू हो गया है। और पाँच साल का जब मैं एपिसोड देखता था कि किस किस तरीके से हमारे साथियों ने मेहनत करी, और जब वो बार बार चेहरे याद आते थे, रात भर सोते नहीं थे, हम पूरी मेहनत करते थे। और दूसरी तरफ हम देखते थे कि जिन्होंने ड्राइंग रूम की राजनीति करी, एसी में वो रहे, विदेशों में घूमे, हज़ारों करोड़ की जिसके पास संपत्ति है, वो आकर के अब हमारे माई बाप बन गए। तो ऐसे तो माई बाप नहीं बनने देंगे, जिसकी जैसी हैसियत होगी उसके हिसाब से उसको मान सम्मान देंगे, ऐसे नहीं देंगे।
रोकेंगे कैसे? पार्टी तो छोड़ के आप सड़क पर आ गए।
देखिए, मैं समझता हूँ कि रोकने की हमारी क्षमता है। अभी ASHOK TANWAR और हमारे साथी जिन सिद्धांतों को, मूल्यों को लेकर के, जिस सोच को लेकर के हमने कहा कि ईश्वरीय ताकत हमें, उन्होंने हमें सुदर्शन चक्र दिया। अब कोई मानना हो तो मानो, नहीं मानना मत मानो, मानोगे अच्छी बात है, नहीं मानोगे तो चौबीस को समझ में आ जाएगा। वो सुदर्शन चक्र मॉडर्न सुदर्शन चक्र है ये, उसमें हमने फीड कर दिया कि ये डिजिटल इंडिया का ज़माना है, तो डिजिटल उसमें फीड कर दिया कि जो अत्याचारी है, अन्याय किया है, दुराचारी है, जिसके ऊपर भ्रष्टाचार के आरोप हैं, जिसने और हरियाणा को जलाने का काम किया, छत्तीस बिरादरी का शोषण किया, और उसमें कुछ और क्राइटेरिया हमने डाले, वो भर दिए कि ये अब सुदर्शन चक्र नब्बे की नब्बे सीटों पे घूमेगा। तो ये ऑटोमेटिक है, ये किसी व्यक्ति विशेष के खिलाफ नहीं है, लेकिन जहाँ भी वो घूमेगा वो पापियों का अंत करेगा, और उस पापियों के अंत करने में जहाँ मुझे जाने की आवश्यकता होगी मैं भी जाऊँगा।
तो आपने जो सुदर्शन चक्र फीड किया है, मैं जो सॉफ्टवेयर डाला है, तो उसके तहत मनोहर लाल जी के पिचहत्तर पार के आंकड़े को हासिल कराने की पूरी व्यवस्था हो गई।
उसमें वो सॉफ्टवेयर फीड है। देखिए, हमारा वो उद्देश्य नहीं है, हमारा तो अभी उद्देश्य ये है कि अच्छे लोग राजनीति में आए और वो अक्रॉस पार्टी लाइन किसी के भी हों। शोषण मैंने तो इसीलिए स्टैंड लिया ना कि शोषण केवल CONGRESS में नहीं हो रहा है, ये शोषण, अन्याय, अत्याचार ये तो सभी पार्टियों में हो रहा है। तो इसलिए सब उस चीज़ को देखते हुए जो नई पीढ़ी है उसका फिर भविष्य में कत्लेआम ना हो, अभी से हमें स्टैंड लेना पड़ेगा। जनता को हम अनुरोध करेंगे कि हमारा उस लड़ाई में जो पापियों के ये धर्म नगरी है, ये धर्म युद्ध हो रहा है, तो इसमें साथ दें हमेशा। हरियाणा तो यहाँ पानीपत की लड़ाइयाँ हुई, आक्रमणकारी आए, उनके खिलाफ खड़ा हुआ। फिर हांसी के अंदर पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी की लड़ाई हुई, उधर महाभारत हुई। तो ये तो युद्धों की भूमि है और ये तो चुनावी मैदान है तो जंग तो होनी होनी है।
जंग तो होनी है। मैं आपसे हरियाणा की राजनीति पर सवाल करूंगा, एक आखिरी सवाल CONGRESS की राजनीति पर कर लूं। आप मौजूदा स्थिति के लिए SONIA GANDHI के नेतृत्व को कितना जिम्मेदार मानते हैं?
देखिए, यहाँ सोनिया जी और राहुल जी के नेतृत्व का सवाल नहीं है। मैंने बोला कि कुछ ऐसे सिस्टम के अंदर कुछ ऐसे लोग बैठे हुए हैं जो CONGRESS को खुद कमज़ोर कर रहे हैं। ये जो सपना था CONGRESS मुक्त भारत, ये अब मुझे कभी-कभी ये लगता है कि CONGRESS के अंदर के लोगों ने ये सपना देखा है और भारतीय जनता पार्टी को वो आइडिया दिया, उसका एग्जीक्यूशन भी यही लोग मिलकर के कर रहे हैं। अगर आज भी और 2014 में जो टिकटों के वितरण को अगर आप देखें, और मैं दोनों टिकट डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को माइन्यूटली मैंने ऑब्जर्व किया, उसमें तो मैं था ही, लेकिन इसमें भी मुझे पता है कि कैसी कैसी टिकटें बिकी, कैसे कैसे और मामले आए। तो जो टिकटों का डिस्ट्रीब्यूशन है वो इस तरीके से हुआ है कि ये सीधे सीधे तौर पर भाजपा को बेनिफिट दे रहा है। इसी तरीके से दूसरे प्रदेशों से भी बातें आ रही हैं। लोग ये कहना है कि गुजरात के अंदर अगर टिकट डिस्ट्रीब्यूशन थोड़ा सा और फेयर होता तो गुजरात के अंदर 2017 के अंदर CONGRESS की सरकार होती। तो कौन सी ऐसी ताकतें हैं जो भाजपा के साथ मिल करके, कौन से वो मगरमच्छ हैं जो राहुल गांधी जी को भी शिकार बनाना चाहते हैं, उनके शिकार में ASHOK TANWAR भी उनकी खुराक में शामिल वो चाहते हैं, उसमें और भी कोई हो सकता है। तो मैंने तो कई बार बोला है कि इस बात को ये राजनीतिक हत्या करने के एक बड़ा षड्यंत्र चल रहा है। सुपारी दी हुई है, जो बच सकता है वो बच ले, ऊपर नीचे दाएं बाएं सतर्क रहे।
तंवर जी,
अब मेरे को मारने की कोशिश थी तो मैं तो बच गया।
जी।
राजनीतिक तौर पर ठीक है, ये उतार चढ़ाव तो चलेंगे, लेकिन मरा नहीं मैं उनसे।
आप मरे नहीं, लेकिन मेरा सवाल का उत्तर आपने अभी दिया नहीं। आप स्वयं बोल रहे हैं कि ऐसी साजिशें चल रही हैं, घर के अंदर ही साजिशें चल रही हैं, कुछ लोग कुछ लोग मिले हुए हैं।
घर के अंदर नहीं चल रही, कहाँ किसने कहा घर के अंदर नहीं, CONGRESS के अंदर, घर के अंदर नहीं।
आप ही तो बोल रहे हैं कि हमारे बीच CONGRESS के अंदर ही, घर के अंदर का है, CONGRESS भी तो एक घर ही है।
हाँ, अब उसको कोई मानता नहीं ना घर।
सवाल यह है कि ये मुखिया की विफलता नहीं है कि उसके रहते हुए घर के अंदर ऐसी साजिशें करने वाले लोग बचे रह जाएं, पनपते रहें, इसे आप मुखिया की विफलता नहीं मानते?
देखिए, ये तो मुखिया ने तय करना है कि कब क्या कैसे।
आप इतना संकोच क्यों कर जाते हैं टिप्पणी करने में?
नहीं देखिए, मैं जहाँ
आप लड़ना भी चाहते हैं, बचना भी चाहते हैं।
देखिए मैं वही कुछ बुनियादी सवाल है जो हम बार बार उठा रहे हैं, उनके ऊपर ध्यान केंद्रित होना चाहिए। यहाँ व्यक्ति कौन CONGRESS का अध्यक्ष है, आज कौन है, कल कौन था, प्रदेश का कौन है, यहाँ उनका मामला नहीं है। यहाँ दूसरे एजेंडे हैं जिसके ऊपर मैं समझता हूँ कि हमारी चर्चा होनी चाहिए। कैसे सिस्टम ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, अच्छे गैर राजनीतिक पारिवारिक ग्रामीण पृष्ठभूमि के लोग कैसे आगे आएँ, उनको कैसे मौका मिले, ये ये हमने सवाल खड़े किए हैं। तो उनका अगर जवाब मिलेगा तो ये सारी चीज़ें अपने आप ठीक हो जाएगी।
ऐसा तो नहीं है ये ASHOK TANWAR CONGRESS से बाहर तो निकल आए हैं, पर पीछे दरवाज़ा खुला रखना चाहते हैं, इसलिए संकोच कर जा रहे हैं।
देखिए, दरवाजे तो हमेशा खुले ही रहते हैं, कोई उसमें दरवाज़ा कौन सा बंद होता है?
जी।
लोग तो पता नहीं, हमने तो लीडरशिप को हमेशा ये कहा ही है कि उनका आशीर्वाद रहा। हमने तो कभी ये नहीं कहा कि लीडरशिप और CONGRESS पार्टी रास्ते से भटक गई। कभी आपने सुना है हमारे उससे? जब वो लोग ये ऐसी ऐसी भाषा बोल करके पार्टी के फिर खैर ख्वाह बन सकते हैं, तो हमने तो कभी ये गलत बातें नहीं की। मेरे पास तो सारी पार्टियों के आज भी ऑफर आ रहे हैं, चुनाव से पहले भी, चुनाव के बाद भारतीय जनता पार्टी के छः सात बार ऑफर आए, उनके टॉप लीडरशिप से आए।
जी।
सारी पार्टियां, JJP भी समर्थन मांग रही है, INLD भी मांग रही है, बीएसपी भी मांग रही है, एलएसपी भी मांग रही है, जितनी भी हरियाणा के अंदर राजनीतिक दल है। तो इसका मतलब ये है कि सबने हमें लड़ते भिड़ते और सरकार से टकराते हुए विपक्ष की भूमिका निभाते हुए देखा है, किसान, गरीब, मजदूर, युवाओं की लड़ाई लड़ते हुए देखा है, कानून व्यवस्था और हरियाणा जब जला तो उसके लिए वहाँ लोगों के बीच में जा कर के उनके ऊपर मरहम लगाते हुए देखा है। तो इसलिए लोगों को लगता है कि नहीं, ASHOK TANWAR एक मजबूत आवाज़ है और उसका साथ मिलेगा तो हमें फ़ायदा होगा। तो मैं समझता हूँ कि ये तो प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स भी है। तो वो अब देखना हमें ये है कि पूरा आकलन करेंगे नब्बे की नब्बे सीटों का, पूरा खाका रखेंगे अपने सामने और जहाँ जो अच्छा लगेगा उसका गोला मारेंगे और उसकी मदद करेंगे।
तो ASHOK TANWAR व्यवहारिक राजनीति करना चाहते हैं। उनसे हरियाणा के इस विधानसभा चुनाव से जुड़े हुए मुद्दों, मौजूदा राज्य सरकार के कामकाज को लेकर हम सवाल करेंगे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद लौट कर आते हैं। तो ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर स्वागत है। हमारे साथ हैं हरियाणा की राजनीति में जबरदस्त संघर्ष कर रहे इस समय पूर्व प्रदेश CONGRESS अध्यक्ष ASHOK TANWAR. ASHOK TANWAR मुखर होकर बोल रहे हैं CONGRESS के संदर्भ में, इतनी गुंजाइश छोड़ रहे हैं कि दरवाजे पीछे खुले रहें। लेकिन अशोक जी, इस विधानसभा चुनाव में जिसमें आपने कहा कि मैंने सुदर्शन चक्र में सॉफ्टवेयर डाल दिया है, घूम रहा है, वो सुदर्शन चक्र आखिर सरकार किसकी बनवाएगा?
देखिए, अब ये तो सुदर्शन चक्र का नतीजा, ये तो इतना बड़ा सवाल आपने किया है। सुदर्शन चक्र है वो ईश्वरीय शक्ति उसके पास है,
जी, जिसको जिसको धारणा भी आपने किया हुआ है।
मैंने नहीं धारण किया हुआ है, वो तो अपने पास आया, वो तो उसमें सॉफ्टवेयर डाला, वो तो अपने आप घूम रहा है।
जी।
इतने हम अपनी औकात हो ना कि हम वो सुदर्शन चक्र को धारण कर लें, तो वो तो पूरे हरियाणा में सॉफ्टवेयर डाल करके घूमना उसने शुरू कर दिया।
जी। जी।
अब किसकी सरकार बनेगी, कौन उसमें साफ होगा, लेकिन मैं समझता हूँ कि पापियों का अंत होगा इस चुनाव में, ये निश्चित है।
जी। जी।
और कोई बच जाएगा तो फिर आगे होगा।
जी। सवाल इस बात का है कि भारतीय जनता पार्टी जो 2014 में मामूली बहुमत से सरकार बनाई थी, वह इस बार
मामूली बहुमत से सरकार बनाई नहीं थी उसने, उसकी बनवाई थी सरकार, हमारे ही लोगों ने बनवाई थी, यही मैं कह रहा हूँ।
ये भी एक सवाल है। आप ये आरोप लगा रहे हैं कि उन लोगों के साथ मिलकर हमारे यहाँ टिकट बंटवाई, उनके अनुसार टिकट दी जा रही है। एक तरफ आप कह रहे हैं कि वह मुख्यमंत्री बनना चाहते हैं, दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि भाजपा के अनुसार टिकट दे रहे हैं। दोनों चीज़ें कैसे सम...
कौन मुख्यमंत्री तो पहले बनना चाह रहे थे ना, मुख्यमंत्री तो पहले बनना चाह रहे थे लोकसभा से पहले, अब तो वो सपने भी नहीं आ सकते उनको, गए वो सपने, चकनाचूर कर दिए अपने ही खुद के गलत कर्मों ने।
जी। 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 जी।
अब कहाँ हो? अब तो ये है कि वर्चस्व की ये जो लड़ाई है उसमें किस तरीके से धृतराष्ट्र बन करके और अपना जो रोल है धृतराष्ट्र का वो निभाए।
पर मनोहर लाल खट्टर तो खुला आरोप लगा रहे हैं कि जो लोग हरियाणा को जलाने के लिए जिम्मेदार हैं वो आज मुख्यमंत्री बनने के सपने देख रहे हैं।
देखिए वो वो उसका जवाब दे सकते हैं, लेकिन हम तो जो हमारी समझ है हम उसके अनुसार जवाब दे रहे हैं।
जी, आप इस आरोप से कितना सहमत हैं कि वह लोग मुख्यमंत्री बनने के सपने देख रहे हैं जो हरियाणा जलाने के जिम्मेदार हैं?
देखिए अब मुख्यमंत्री जी हैं और वो उनको लग रहा है कि कोई सपना देख रहा है, हमें तो लगता नहीं कि कहीं सपने भी इस तरह के आ रहे होंगे।
लेकिन आप ये आरोप से सहमत हैं कि वो हरियाणा जलाने के लिए जिम्मेदार हैं?
देखिए हरियाणा के लिए तो कौन जिम्मेदार है वो तो प्रकाश सिंह कमेटी ने बता दिया था, वो आज तक सार्वजनिक नहीं हुई।
जी।
कोई एक किसी का नाम ले, इसमें तो फेलियर, अगर कोई जला रहा था तो कोई क्यों जलने दे रहा था?
जी।
तो यहाँ बराबर पाप के भागी तो बराबर के हैं, कोई जला रहा था तो कोई जलवा रहा था, और सब अपने राजनीतिक उद्देश्य की पूर्ति करना चाहते थे।
जी।
यही तो हम कह रहे हैं कि इन्हीं ताकतों के खिलाफ हमारी लड़ाई है।
जी। मौजूदा जो सरकार है, इस सरकार के कामकाज को ASHOK TANWAR क्या आंकते हैं?
काम काज तो कुछ नहीं किया, काम के ना काज के दुश्मन अनाज के नाज तोड़ा पूरा सरकारी। वो कभी वहाँ जा कर के उसमें मोक्षा में ऊपर, तो कभी सारे रेस्ट हाउस में, कभी मुख्यमंत्री उसमें। काम तो नौजवान से रोजगार छीन लिया। आज देश भी प्रदेश भी आर्थिक मंदी के दौर में है, किसान मजदूर सड़कों के ऊपर है, कर्मचारियों से किए हुए वायदे वो पूरे नहीं हुए। दुर्भाग्य की बात यह है कि इतना सब कुछ होते हुए, इतना आक्रोश होते हुए जनता का, वो हम आपसी फूट की वजह से उसको कैपिटलाइज नहीं कर पाए। इस बात का मलाल जीवन भर रहेगा कि एक आती हुई, कहते हैं ना कि भरी हुई थाली के ठोकर मार दी। तो हमारे यहाँ कुछ लोग ऐसे थे कि थाली भरी हुई देखी उन्होंने, या तो उनको दिखी नहीं, या उनको ये लगा कि ये भरी हुई थाली हमें मिलेगी नहीं, तो बोले ठोकर मारो इसके, ना खाएंगे ना खाने देंगे।
जी। ना खाएंगे ना खाने देंगे, जी।
तो वो उन ठोकर मारी और वो मामला गड़बड़ हो गया।
जी। हरियाणा की राजनीति बहुकोणीय संघर्ष की रही है। जब 2014 का चुनाव था तो चार राजनीतिक दल थे, जिसमें भारतीय जनता पार्टी थी, CONGRESS पार्टी थी, इंडियन नेशनल लोकदल थी और साथ में हरियाणा जनहित CONGRESS थी। इस बार भी चार पार्टियां, हरियाणा जनहित CONGRESS तो आप अपने साथ ले आए, तो इनेलो दो हिस्सों में हो गई। ये जो बहुकोणीय संघर्ष है, इस संघर्ष को ASHOK TANWAR क्या देख रहे हैं? कोई संघर्ष है भी कि नहीं?
देखिए, बाय डिफ़ॉल्ट BJP को बहुत फ़ायदा हो गया
जी
और मैंने कहा कि बिना कुछ करे हो गया।
जी
ना तो कोई बड़े प्रोजेक्ट पिछले पाँच साल में हरियाणा में आए, ना कोई सरकार चलाने का अनुभव था, ना हरियाणा जिस तरीके से चार चार बार जला ऐसे कभी जला था। अगर बहन बेटियों की इज्जत आबरू की बात करें तो वो जैसे लूटी तार तार हुई, रेप गैंग रेप की घटनाएं रोज़ घटी, ऐसी कभी नहीं घटी थी। अपराध और अपराधियों का बोलबाला आए दिन, अभी भी, अभी हम यहाँ से निकलेंगे पता चलेगा कहीं किसी को मार दिया। तो इसके बावजूद भी इसी चीज़ का फ़ायदा उनको मिला। इनेलो टूटी उसका फ़ायदा मिला, CONGRESS फूटी उसका फ़ायदा मिला, बाकी जनता ने तय।
जब ASHOK TANWAR इतने समझदार व्यक्ति ये जान रहे हैं कि जब पार्टियां टूट रही हैं या फूट रही हैं, इसका फ़ायदा उस पार्टी को मिल रहा है जिसने इस प्रदेश के लिए कुछ नहीं किया, तो इन चुनाव के मौके पर पार्टी से छोड़ने की जरूरत क्या थी? आप भी उस दौड़ में क्यों शामिल हो गए जो भाजपा को लाभ पहुंचा रहे हैं?
देखिए, जब कुछ छोड़ा ही नहीं पार्टी में, जब वो पूरी तरीके से, आज भी दो दर्जन ऐसे लोग हैं जो डिफेक्टर्स हैं जिनके पास CONGRESS की मेंबरशिप नहीं है, वो टिकट के दावेदार बन जाते हैं।
जी।
जिन्होंने पाँच साल खून पसीना एक किया उनको बाहर भेज दिया जाता है, उनको निकाल दिया जाता है पूरे सिस्टम से, उनकी टिकट नहीं दी जाती। तो इसके खिलाफ आवाज़ तो उठाएंगे ना। कई बार जानते हुए कि ये इस तरह की स्थिति है, फिर भी मैं समझता हूँ कि वो आवाज़ तो आपको उठानी पड़ेगी।
आपकी पूरी बातचीत में ये साफ-साफ महसूस हो रहा है कि ASHOK TANWAR मानते हैं कि CONGRESS के लिए कोई संभावना इस विधानसभा चुनाव में नहीं बची है, फिर भी आप आरोप लगा रहे हैं कि टिकट बेची गई और पाँच-पाँच करोड़ में बेची गई। जब जीतने ही नहीं है तो खरीदेगा कौन हारने के लिए?
मैं नहीं आरोप लगा रहा हूँ, ये ये आरोप दूसरे लोग लगा रहे हैं, मैं तो उस बात को यहाँ पर रख रहा हूँ कि आरोप ये लग रहे हैं।
पर हारने के लिए पाँच-पाँच करोड़ में टिकट कौन लेगा? भाई जीत की संभावना हो टिकट बेच दे समझ में आता है। जब आप बोल रहे हैं कि सपना देखने की हैसियत भी नहीं बची और साथ में यह है कि करोड़ों में टिकट बेच दी, दोनों चीजें कैसे साथ?
दोनों चीज़ें होती है। ये CONGRESS की टिकट है,
जी, हारने के भी पैसे मिल जाते हैं।
CONGRESS की टिकट, ये तो वो बता सकते हैं जो लेके आए हैं या जो जिन जिन्होंने ये आरोप लगाए हैं वो बता सकते हैं। मैं तो हमेशा ये पहले ये कहता था,
आप बहुत संजीदा और वरिष्ठ राजनीतिज्ञ हैं। अगर आप कोई बात कह रहे हैं उसके मायने होते हैं। अगर आप ये कह रहे हैं कि CONGRESS की टिकट बेची जा रही है, दस जनपद के सामने खड़े होकर आप बोल रहे थे और आज कहें कि वो बोल रहा था इसलिए।
नहीं नहीं, वही वही लो, लोग नीचे से चिल्ला रहे थे कि ये हो गया, ये हो गया।
जी जी
अभी और हमारे पास तो रोज़ सूची आ रही है।
जी
तो मैं समझता हूँ कि जब ज़रूरत होगी तो पूरी सूची का खुलासा भी करेंगे कि एक नहीं या तो अनेक थी।
आप पार्टियों की टूट की बात करें तो, तो ये भी जानना चाहूँगा कि CONGRESS की टूट में तो भाजपा का हाथ आपको दिखाई देता है कि आपके कुछ लोग मिल गए, इनेलो की टूट भी क्या भाजपा की ही किसी साजिश का नतीजा है?
बिल्कुल साजिश है, बिल्कुल साजिश है।
जी
ये भारतीय जनता पार्टी का मॉडल है,
जी
डिवाइड एंड रूल।
जी
अंग्रेज़ों से सीधे सीधे धारण किया है ये मंत्र, तो उसको लगा रहे हैं और उसकी चपेट में जो है HARYANA आ गया है।
जी। आप भी उसी सिरसा क्षेत्र से ताल्लुक़ रखते हैं जहां से देवीलाल जी निकले थे, फिर ओम प्रकाश चौटाला का संघर्ष भी रहा, फिर अभय चौटाला, अजय चौटाला, अब दुष्यंत चौटाला, दिग्विजय चौटाला। देवीलाल की विरासत कहाँ जा रही है? इनेलो के पास या JJP के पास आ जाएगी?
देखिए, ये तो समय बताएगा, लेकिन अभी मुझे तो पता है, लेकिन मैं बताना भी नहीं चाहता क्योंकि अभी ये जल्दी होगी बताना।
जी
अब तो दिल्ली दूर नहीं है, थोड़े दिन में सारा फैसला हो जाएगा, विरासत किसके पास जाएगी, या वो विरासत भी है या नहीं है।
जी।
ये तो क्योंकि विरासत ट्रांसफ़र होना ये बहुत लंबा मामला है, एक चुनाव से हम विरासत का आकलन नहीं कर सकते।
आकलन तो आपके पास है पर उसे अभी आप सार्वजनिक नहीं करना चाहते, ऐसा आपने कहा।
वो हो सकता है कि एक चुनाव में कहीं जाती हुई दिखे, दूसरे चुनाव में कहीं और आती हुई दिखे, या पीछे चर्चा चल रही थी कि परिवार एक हो जाएगा। तो राजनीति के अंदर ये जो एक बीच में जो थोड़ा सा जो लाइन होती है ये बड़ी डेलिकेट होती है, ये इधर भी हो सकती है, इधर भी हो सकती है। अब अब CONGRESS एक समय ऐसा था यहाँ थी, ये इधर भी आ सकती थी और ये स्लोप में भी थी, तो यहाँ स्लोप में ऐसा धक्का मारा कि स्लोप में चली गई,
अब आखिरी दो तीन। जी जी जी
और BJP भी उस स्लोप पे खड़ी थी, BJP इस तरफ चली गई।
जी।
तो ये बहुत डेलिकेट मैं समझता हूँ कि एक इक्वेशंस होती हैं राजनीति की, और ये कब बदल जाएं, ये कैसे बदल जाएं, ये कहना बड़ा मुश्किल है।
पर इस चुनाव में भाजपा सत्ता में वापसी करेगी कि नहीं करेगी, इसके संदर्भ में ASHOK TANWAR के पास आकलन है कि नहीं अभी?
आकलन उसका भी है,
जी, कहने की स्थिति में है कि नहीं?
नहीं कहने की स्थिति में तो मैं नहीं कहूँगा कि क्या है, लेकिन आकलन उसका भी है।
जी, कहने से बच क्यों रहे हैं?
अब आप कहोगे कि डरते हो, अब इसमें भी क्या डरने की बात है।
ना, मैं तो पूछ रहा हूँ। जी
कई चीज़ें कहीं नहीं जाती, वो समझी जाती हैं, वो सुनी जाती हैं, वो देखी जाती है।
जी
ये भी उनमें से है कि दस दिन का आप ये HARYANA का रन देखेंगे, खुद आकलन कर लेंगे, आपको भी पता है।
जी
और क्योंकि कहते हैं कि तीर कमान से और बात जुबान से, निकलने के बाद वापस नहीं आती, तो इसलिए जुबान के जो तीर है मैं अभी नहीं चलाना चाहता, वो देख कर के फिर चौबीस को उसके बारे में चर्चा।
जी अभी तो आप फरसा चला रहे हैं, तीरों तक रुकी कहाँ रहे?
नहीं, फरसा तो खट्टर साहब के पास है, अपने पास तो सुदर्शन चक्र है।
जी, आखिरी दो तीन सवाल अब आपसे व्यक्तिगत। आप जनता से जुड़े हुए नेता हैं, कार्यकर्ताओं का एक विराट समूह आपके साथ है, पर इस विधानसभा चुनाव में आपकी मैदान में उपस्थिति नहीं है। क्यों रुक गए ASHOK TANWAR के कदम?
नहीं, मैं तो कल भी गया, मैं तो सब जगह
चुनाव लड़ने के संदर्भ में मेरा सवाल है।
नहीं, चुनाव लड़ने में तो मैंने सबसे पहले ही डिक्लेयर कर दिया था।
जी।
जब चुनाव परिणाम लोकसभा के आए थे तो ये मेरा मानना है, क्योंकि मैं उनमें से मैं, मैंने कहा कि देखो मैं बहुत संतुष्ट सी आत्मा हूँ, बहुत ज़्यादा भूख नहीं है, बस मौको इतना दीजिए जा मैं कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूँ, साधु भी भूखा ना जाए।
साधु भी भूखा ना जाए।
मैं तो उस सिद्धांत और उस बात को मानने वाला हूँ। तो इसलिए मैंने चुनाव हारते जब सारे हारे तो मैंने कहा कि जितने भी लोग चुनाव लड़े हैं उनमें से किसी को विधानसभा चुनाव में नहीं उतरना चाहिए। और उसका लॉजिक था कि आप नौ नौ सीटों के ऊपर चुनाव लड़े हैं, आपको पता है समीकरण क्या है, आप लड़वाने में ज़्यादा जोर दें तो परिणाम बेहतर होंगे। तो इसलिए मैंने कहा था कि मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, उन लोगों को लड़वाएंगे जिन्होंने काम किया, उनको जितवाएंगे। जो धन का वो धौंस दिखाते हैं वो धन का वहाँ प्रयोग करें ना। अरे ASHOK TANWAR के ऊपर धन का प्रयोग करना क्या फ़ायदा निकालोगे? उस धन का प्रयोग CONGRESS की मजबूती के लिए करो, टिकटों जो हमारे उम्मीदवार हैं उनको जिताने के लिए करो, पार्टी के प्रचार प्रसार के लिए करो। कहीं कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, कहीं प्रचार प्रसार मुझे तो आपके टीवी में चल रहा हो तो पता नहीं, मैंने कोई अभी तक CONGRESS का कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं देखा, कोई अखबार में पार्टी की वोट की अपील नहीं देखी। ये कैसा प्रचार है और ये कैसे, क्या इसी CONGRESS को बनाने के लिए वो पाँच साल से ये कह रहे थे कि हमें दे दो, जिसका पता ही नहीं कि किस दिशा में काम कर रही है, किसके लिए काम कर रही है। फिर मैं कहूँगा मुझे तो पता है कि वो किसके लिए काम।
जी। आखिरी सवाल, ASHOK TANWAR CONGRESS से बाहर आ गए, सड़क पर खड़े हैं, किस घर जाएंगे या अपना घर बनाएंगे?
देखिए, मैंने आज दिन में भी ये बात हो रही थी और मैंने दिल्ली में भी ये बात बोली कि पाँच साल एक रीजनल पार्टी को कैसे चलाते हैं उसका अनुभव हमें आ गया। राष्ट्रीय पार्टी के लिए हमने काम किया, उसकी चुनौतियों को भी समझते हैं। तो अब आगे का रास्ता, हम तो चौराहे पर खड़े हैं, कबीरा खड़ा बाजार में मांगे सबकी खैर, ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर। तो किस तरफ चलेगा?
बैर तो साफ दिख रहा है
नहीं, बैर उनसे, वो तो बैर के लायक भी नहीं है।
जी।
जिनको आप बैरी समझते हो बैर के लायक भी नहीं है।
जी।
देखना है तेरे काफिले में सरदार कितने हैं और उसमें से सर कटाने को तैयार कितने हैं। हमें तो जो है थोड़ा सा मजबूत आदमी चाहिए। देखिए, मैं तो ये मानता हूँ कि दुश्मन भी है, किसी शायर ने कहा कि दुश्मन भी हमें खानदानी चाहिए, तो अब थोड़ा सा उसमें कुछ संस्कार हो, कुछ मजबूती हो, तो ऐसा आदमी तो हमारे साथ लड़ सकता है, नहीं तो ज़मीन से उठे हुए फौलादी आदमी, फौलादी इरादे, उसके सामने कैसे लड़ेंगे ये लोग।
तो ASHOK TANWAR को दुश्मन भी खानदानी चाहिए। पूरा शेर उन्होंने कहा नहीं जो राहत इंदौरी ने कभी लिखा था कि सिर्फ खंजर ही नहीं आंखों में पानी चाहिए, ए खुदा मुझे दुश्मन भी खानदानी चाहिए। क्या कुछ ASHOK TANWAR के अंदर है वो उन्होंने इस शेर के अंदर बता दिया। क्या दर्द, क्या तकलीफ़ उनके अंदर है वह भी उन्होंने इस शेर को आधा अधूरा ही सही लेकिन अपनी बात को उन्होंने पूरी तरीके से कह दिया। देखना यह है ASHOK TANWAR के इन भावनाओं से प्रदेश की जनता कितना इत्तेफाक रखती है। तो आगे की दिशा के संदर्भ में प्रश्न उतरे थे, चौराहे पर खड़े हैं, यहीं तक रह गए, चौराहे पे खड़े रहेंगे या कहीं जाएंगे भी?
दिशा तो किसी तरह भी चौराहे पर खड़े हैं, चौराहे पर जाएंगे, जाएंगे और जो साथी हैं, अच्छे साथी हैं, उनको मजबूती से जा कर के सपोर्ट करेंगे, जितनी हमारी हैसियत है उनके साथ जोड़ेंगे। समय ज़रूर कम है, लेकिन मैसेज पहले ही लोगों के पास है, लोगों के पास मैसेज है कहाँ अन्याय अत्याचार हो रहा है, कहाँ गड़बड़ी हो रही है, और लोग धीरे धीरे मन भी बना रहे हैं। यही चीज़ और पहले होती तो मैं समझता हूँ कि और ज़्यादा समय के साथ और वो होता है, लेकिन संदेश जो होता है वो जैसे कहते हैं ना, बद से बुरा बदनाम और राम से बड़ा राम का नाम, तो वैसा ही मामला है। संदेश सबको, सबके पास है, किसको हराना है, किसको मिटाना है, तो वो लोग कार्रवाई अपनी पूरी बिठा देंगे। छत्तीस बिरादरी का भाईचारा HARYANA का कायम हो, एक ऐसी हम सरकार लेकर के आए। HARYANA फिर बार बार उसमें ना जले, फिर HARYANA में पापी भ्रष्टाचारियों का राज ना हो, ये मैं समझता हूँ कि जनता ने तय करना है, क्योंकि आखिर में जो सरकार वो चुनेंगे उसी ने ही उनका भला करना है, उन्होंने ही उसको ख़राब करना है। तो जनता ठीक फैसला ले, अभी भी देर नहीं हुई है, दस दिन में पूरा माहौल बदल जाएगा।
तो ये हैं ASHOK TANWAR, जिनके हौसले अभी भी आसमानी हैं, उन्हें संघर्ष का अंदाज़ा है, पत्ते उनके पास हैं जिन्हें वो वक्त के अनुसार चलने पे यकीन रख रहे हैं, इसलिए कुछ पत्ते वो दिखा रहे हैं, कुछ पत्ते आस्तीन में छिपा रहे हैं। तो ASHOK TANWAR जी, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस खास कार्यक्रम के लिए समय निकालने के लिए। जिन उम्मीदों के साथ आप मैदान में हैं वो उम्मीदें पूरी हों, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ। तो ये थे ASHOK TANWAR, एक संघर्षशील नेता HARYANA की राजनीति में। एक नई लड़ाई उन्होंने छेड़ रखी है, देखते हैं उस लड़ाई का अंजाम क्या कुछ होता है। पर आज की इस बातचीत में इतना ही, कल फिर मुलाकात होगी नई शख्सियत के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, सादर प्रणाम।